एक घनासा जंगल था, गर्मियों का मौसम था, सारी जानवर गर्मी से बहुत परिशान थे उस जंगल में दो दोस्त थे, शेर और बाग, दोन्यों बहुत अच्छे दोस्त थे, शिकार जो भी मिलता, दोन्यों मिल बाट कर ही खाते थे जंगल के सारे जानवर उनसे बहुत डरते थे और उनकी दोस्ती को देखकर हैरान भी रहते थे एक दिन शेर बोला अरे दोस्त गर्मी अब बढ़ गई है और जंगल में पानी की बहुत कमी हो रही है हाँ मेरे यार पता नहीं कब बारिश होगी और इस गर्मी के वज़े से जानवर जादा तर जंगल में नहीं गूम रहे हैं सब अपनी अपनी गुफा में बैठे है हाँ इसकी वज़े से शिकार भी बड़ा मुश्किल हो रहा है चलो दोस्त आज कुछ शिकार करते हैं बहुत दिनों से आज कुछ अच्छा खाते हैं हाँ दोस्त चलो दोब बहुत जादा थी दोनों दोस्त शिकार की तलाश में निकल पड़े बहुत दूर चलने के बाद एक भैस मिलती है उसका शिकार करते हैं और पेट भर कर खा लेते हैं भोजन खत्म होने के बाद दोनों को प्यास शुरू हो जाती है मेरा तो पेड़ी पर गया आज बहुत मज़ा आया आज का शिकार बहुत स्वादिश्ट था सच में मज़ा तो आ गया लेकिन आप मुझे बहुत प्यास लग रही है चलो पानी भी ढूणते हैं आप दोनों दोस्त पानी तलाश में निकलते हैं दोनों बहुत दूर चलते चलते खोचते रहते उन्हें एक छोटा सा ज़र्ना दीखता है जिसे बहुत धीरे-धीरे पानी आ रहा था पानी को देख दोनों को थोड़ी तसल्ली हो जाती है तबी शेर कहता है चले शुकर है पानी मिल तो गया हाँ पानी बहुत धीरे आ रहा है लेकिन एक काम करता हूँ पहले पानी मैं पी लेता हूँ फिर मेरे बाद तुम पी ले ना अरे ऐसा क्यों मुझे बहुत प्यास लग रही है शेर ने कहा पहले पानी मैं पी ओँगा बाद में तुम पी ले ना मैं तुमसे ज़्यादा ताकतवर हूँ पहले पानी मैं पिऊँगा तुम बाद में पीओगे और इस तरहे दोनों दोस्तों में जगड़ा शुरू हो गया और पानी के वज़े से उनकी सालों पुरानी गहरी दोस्ती टूट जाती है तो इस कहानी से हमें क्या सीख मिलती है कि हमें पानी सोच समझ कर खर्च करना चाहिए